राधे कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दीपावली की तैयारी में लगे हुए हैं। ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर को दीपावली है। दोस्तों, आप सब दीपावली के लिए ख़रीदारी कर रहे हैं, घर की साफ़ सफाई कर रहे हैं, कर्टन्स धुलवाना, फर्नीचर साफ़ कराना, आपका जेवर को चमकवाना, नए कपड़े खरीदना, इतना कुछ कर रहे हैं आप। पर क्या आपने ये सोचा है कि जब लक्ष्मी जी आपके घर में आएंगी तो उनके आने के लिए रास्ता है? वो आके विराजमान कहाँ होंगी? उसके लिए जगह है? नहीं सोचा ना इस बात को। अधिकतर हम लोग यही गलतियां करते हैं, हम सब कुछ कर देते हैं पर कभी भी वो रास्ता साफ नहीं करते हैं जिस रास्ते से लक्ष्मी जी घर के अंदर पधारने वाली हैं। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको कुछ छोटी-मोटी टिप्स दे रही हूँ जिनको आप ध्यान रखिए, जिनके हिसाब से आप अपना सारा सेटअप वगैरह कर लीजिए कि जिससे कि लक्ष्मी जी को भी घर में आने के लिए तकलीफ़ ना हो, वो वो भी इजीली घर में प्रवेश कर सकें। यदि हम फेंगशुई के हिसाब से देखते हैं तो वो जो लक्ष्मी जी आती हैं, वो जो पॉजिटिव एनर्जी होती है उसको वो ची का नाम देते हैं। फेंगशुई में कहा जाता है your house should be maintained in such a way that there should be the chi have no problem in moving in the house. ची को, पॉजिटिव एनर्जी को घर के अंदर घूमने में कोई दिक्कत ना हो। घर में इस तरीके से हमें अपने हर एक चीज़ को सेटअप करना चाहिए। तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप किस तरीके से क्या सेटअप करें कि जब लक्ष्मी जी दीपावली की रात आपके घर में पधारें तो उनको आपके घर के अंदर प्रवेश करने में भी दिक्कत ना हो और उनको आपके घर के अंदर प्रवेश करके घर में हमेशा के लिए बस जाने के लिए भी कोई भी दिक्कत ना हो। सबसे पहली बात तो ये है दोस्तों, आपके घर का जो प्रवेश द्वार है उसके सामने किसी प्रकार की कोई भी अड़चन ना हो, गंदगी ना हो, क्योंकि यदि अड़चन और गंदगी होगी तो लक्ष्मी जी तो प्रवेश तो प्रवेश द्वार से ही करेंगी ना। तो इसलिए उसके सामने बाहर की तरफ, अंदर की तरफ एकदम इतना साफ सुथरा हो कि वहाँ उसको देखकर लक्ष्मी जी का मन करे कि मैं कैसे अंदर प्रवेश कर जाऊं, बस इस घर में जल्दी से प्रवेश कर जाऊं। बाहर की तरफ आप अपने दरवाजे को रंगोली से सजा सकते हैं, बंधनवार और फूलों की माला, ये सब कुछ लगा सकते हैं, जिससे कि प्रवेश द्वार बाहर से सुंदर हो और अंदर से आप जगह खाली कर दीजिए, जिससे कि लक्ष्मी जी इजीली प्रवेश कर सकें। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फेंगशुई में इसको ची कहते हैं, पॉजिटिव एनर्जी को। तो पॉजिटिव एनर्जी के फ्लो के लिए घर के अंदर आप देख लीजिए आपका घर ठीक से जमा तो हुआ है, ऐसा नहीं कि डाइनिंग टेबल बिखरी पड़ी है तो सोफ़ा पे कपड़े बिखरे पड़े हुए हैं, और रास्ते में चप्पलें बिखरी पड़ी हुई हैं, कहीं कुछ रखा हुआ है, कहीं कुछ रखा हुआ है, हर जगह अव्यवस्था। तो ऐसा मत कीजिए, आप अपने घर को इतना व्यवस्थित करके रखिए कि पॉजिटिव एनर्जी घर में प्रवेश करे और घर में ही रुक जाए, घर से बाहर न निकले। अब जैसे मैंने आपको जो दो तीन टिप्स बताई, आपने सब कुछ कर लिया। प्रवेश द्वार के सामने भी सफाई है और इस तरीके से प्रवेश द्वार आपने मेंटेन किया कि सब आपको दिख रहा है कौन आ रहा है कौन जा रहा है, और घर में आपके घर में अव्यवस्थित नहीं है, यहाँ सामान फैला वहाँ सामान फैला, आपने सब ठीक कर लिया। अब क्या है कि आपको जो ये एनर्जी का फ्लो है इसके बैलेंस को मेंटेन करना है, और इसके बैलेंस को मेंटेन करने के लिए एक बात का आप बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखिए कि एक दरवाजे के सामने दूसरा दरवाज़ा ना हो, क्योंकि ये जो पॉजिटिव एनर्जी है एक दरवाजे से एंटर करेगी और दूसरे दरवाजे से निकल जाएगी। इस बात का पूरा ध्यान रखिए कि एक डोर के सामने दूसरा डोर ना हो, और यदि एक डोर के सामने दूसरा डोर होता है तो आप उसके अंदर ये विंड चाइम टांग दीजिए या ये क्रिस्टल बॉल टांग दीजिए, जिससे कि फ्लो ऑफ एनर्जी थोड़ा सा स्लो हो, कि जहाँ पर से आई है वो रुक रुक के और पूरे घर में बैलेंस बनाकर और पूरे घर में स्प्रेड हो। दोस्तों, यदि आप अपना घर बना रहे हैं तो आप एक बात का पूरा ध्यान रखिए कि घर आपका टी पॉइंट पर ना हो, कब्रिस्तान के पास ना हो, या कोई म्यूनिसिपैलिटी का जो कचरा वगैरह इकट्ठा करने की जगह होती वहाँ ना हो। मतलब ऐसी जगहों पर घर ना हो जहाँ पर गंदगी और नेगेटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा है, क्योंकि आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी के घुसने से पहले नेगेटिव एनर्जी आपके घर के अंदर घुस जाएगी यदि इन जगहों के आसपास आपने घर ले लिया है तो। दोस्तों, ये बात तो आपको स्वयं ध्यान रखनी होगी, जैसे कि मैंने आपको अभी जो टिप्स दिए हैं इस हिसाब से कि आपको स्वयं ध्यान रखना पड़ेगा, किन किन बातों का ध्यान दें कि आप के घर में पॉजिटिव एनर्जी का फ्लो हो। दीपावली पर आप जो लक्ष्मी पूजन कर रहे हैं तो लक्ष्मी जी आपके घर में पधारें। अब आपको जैसे मान लीजिए आपका घर ऑलरेडी है, ऐसी नेगेटिव एरियाज़ के आसपास आपका घर है, तो उसके लिए आप ऐसे वृक्ष लगा दीजिए आपके घर के चारों तरफ, जिससे कि वो नेगेटिव एनर्जी अंदर प्रवेश न कर सके। जैसे तुलसी का पौधा है, मनी प्लांट है, ये अपने घर के चारों तरफ लगा दीजिए, जिससे क्या होता है कि नेगेटिव एनर्जी आपके घर के अंदर प्रवेश नहीं करेगी, बाहर से बाहर ही रह जाएगी। And wish you all the best friends. मैं चाहती हूँ, ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ कि आप सबके घरों में दीपावली पर लक्ष्मी जी पॉजिटिव एनर्जी के साथ प्रवेश करें और फिर वहीं आपके घरों में ही विराजमान हो जाएं। Wish you all the best friends.